Hello everyone, welcome back to Rachna paradise. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे, मैं भी ठीक हूँ। आज है Naagpanchmi का दिन, तो मेरी तरफ से आपको Naagpanchmi और गुड़िया की बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये हमारी पूजा की थाली जिसमें तिल, चावल, घुघरी जो चने और गेहूँ से मिलकर बनाई जाती है, बेलपत्र, धूप और चढ़ाने के लिए दही और दूध और साथ में जल भी था। सो ज़्यादा तैयारी तो हम नहीं कर पाए थे क्योंकि बारिश की वजह से ना मतलब सामान लेने जाना थोड़ा मुश्किल हो गया था। तो बस जो भी चीज़ें थी, श्रद्धा भाव की कमी नहीं थी, उनके साथ हमने पूजन किया। और भोले बाबा के पीछे ही मदार का पेड़ है और भांग का भी पेड़ था, तो बस वो हमने वहीं से तोड़कर चढ़ा दिया। काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। देख सकते हैं मेरे साथ है सुषमा दीदी। तो यहाँ पे जो पूजा होती है मैंने कर ली है। बाद में ना दूध एक कटोरे में करके रख दिया था साइड में ही नाग देवता के लिए। वो क्लिप मैं शूट नहीं कर पाई। और उसके बाद बारिश भी काफ़ी होने लगी थी, तो बाबा मौसम ऐसे ही हो रहा है आजकल, तो आप लोगों को पता ही है, अ, कोई भी शहर हो ऐसे ही मौसम हो रहा है, कभी धूप कभी बदरी कभी बारिश। तो बस यहाँ पे हम लोग बेलपत्री अर्पण कर रहे हैं। और जैसे कि मंदिर में जाके पूजा नहीं कर पाई थी मैं, तो यहीं पे आ गई थी और घर के पास ही मंदिर है, ये है भांग। तो घुघरी भी चढ़ाते हैं भगवान जी को क्योंकि ये ज़रूरी होता है हमारे Naagpanchmi के दिन। और इसके बाद हमने पूजा की, काफ़ी अच्छा लगा। अच्छे से पूजा कर लो ना तो एक मतलब मन को शांति मिल जाती है। सो बस मैंने छोटी छोटी क्लिप्स ली हैं, पूरा ऐसा प्रॉपर शूट नहीं किया है। और ये जो घुघरी है ना, इसको बाद में हम लोग बॉयल करके नमक नींबू वगैरह डाल के खाते हैं और शगुन होता है ये आज के दिन का। सो मैं आपको यहाँ मदार का पेड़ दिखा रही थी, कुछ फूल भी लगे हुए हैं। उसके बाद आज हमारे यहाँ खीर बनती है, खीर पूड़ी। पूड़ी तो हर मतलब जो भी त्यौहार होते हैं उनमें बनता ही है। तो उसके बाद यहाँ पे मैं बना रही थी खीर और दीदी की हेल्प कुछ सीखनी थी तो मैं उनकी थोड़ी थोड़ी हेल्प कर रही थी। तो यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स कुछ मैंने डाल दिए हैं। तो खीर थोड़ी थोड़ी पकने लगी थी, थोड़ा थोड़ा मैंने शूट किया क्लिप्स, ऐसा कोई डिटेल में शूट नहीं किया कि कोई खीर की रेसिपी दिखा रही हूँ मैं आपको। और आपके यहाँ आज क्या बनता है मुझे ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ गुड़िया में मतलब Naagpanchmi में खीर बनती है और रक्षाबंधन के दिन सेवई बनती है। सो आप लोग भी बताइएगा कि आपके यहाँ कब क्या क्या बनता है। उसके बाद यहाँ पे मैं बना रही थी सब्ज़ी, तो सब्ज़ी सोचा आलू की बना लेती हूँ, सबको पसंद है, तो वही है आलू टमाटर की ग्रेवी वाली। तो इस तरह से, और इसकी भी कुछ मैं ज़्यादा क्लिप नहीं ले पाई, बस इसी समय की क्लिप लिए है मैंने। यहाँ पर है आलू। उसके बाद यहाँ पे बन रही थी पूड़ियाँ। सो आज का जो खाना था वो था खीर, पूड़ी और आलू की सब्ज़ी, जो कि बिल्कुल ना ऐसे व्रत वाले टाइप की बनी थी, तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है वो हम सबको। एंड उसके बाद शाम तक मैं वहीं पे रुकी थी, फिर मैं आ गई थी शाम को, मतलब मेरे हस्बैंड भी ऑफिस से वहीं पर आ गए थे। फिर हमने वहाँ खाना खाया क्योंकि दीदी ने कहा त्यौहार का दिन है तो अच्छा रहता है। उसके बाद खाना खा के फिर हम अपने घर वापस आ गए थे। और ज़्यादा कुछ क्लिप ऐसा Naagpanchmi वाला मैंने शूट नहीं किया। जो जैसे पिछली बार का अगर आपने व्लॉग देखा होगा तो गुड़िया बनती है हमारे यहाँ, उसको फिर जो बहन होती है वो एक जगह पर डालने जाती है और भाई उसको पीटते हैं। सो इस बार थोड़ी गौरी की भी हेल्थ ठीक नहीं थी और जो गौरी का भाई है बॉबी वो भी बिज़ी था। सो हमने क्या किया ना इस बार से वो मतलब रिचुअल ऐसे उसको मतलब नहीं फॉलो किया क्योंकि अब होता नहीं छोटी बच्चियाँ रहती हैं, सब फॉलो कर सकते हैं तो करते हैं। तो इसलिए इस बार हमने नहीं किया। एंड यहाँ पे हमारे प्रसाद की थाली देख सकते हैं, यहाँ पे घुघरी मतलब मैं खा रही थी एंड यहाँ पर है खीर जो कि ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो गई है। मैं ऐसे पूरा ना प्रॉपर थाली का ले नहीं पाई थी पहले। सो यहाँ पर है खीर पूड़ी जो कि थाली है किसी खास के लिए, बताइएगा किसके लिए, क्योंकि उनको ना सब्ज़ी आलू की कम पसंद है, इसलिए वो खीर पूड़ी खा रहे थे, प्रसाद समझ लीजिए एक तरह का। सो, यहाँ पर है मेरी मेहंदी, क्योंकि सावन में मेहंदी न लगे ऐसा कैसे हो सकता है ना, थोड़ी थोड़ी सी ये लगाई थी क्योंकि अभी रक्षाबंधन में लगानी है हमें। और उसके बाद यहाँ पे पिछले साल की जो गुड़िया बनी थी उसकी कुछ क्लिप्स है मैं दे दे रही हूँ, बाकी आपको डिटेल में देखना है तो आप व्लॉग वो देख लीजिएगा, मैं उसका लिंक शेयर कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर पिन कर दूँगी, आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे गौरी बना रही थी, पहले उनकी मम्मी भी, मतलब मम्मी और गौरी दोनों मिलके बना रही थी। तो इस तरह से गुड़िया बनती है, पीले की जो है ना ड्रेस वो गुड्डे हैं और इस तरह से डाली जाती है जगह पे, फिर जो लड़के होते हैं मतलब भाई लोग वो पीटते हैं। तो ये मैंने क्लिप्स थोड़ी थोड़ी इसलिए ऐड की कि जिसने वो ना देखा वो देख ले। एंड उसके बाद मौसम तो आजकल ऐसे ही चल रहा है, दिखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है, बट जब आप बाहर निकलते हो तो थोड़ी दिक्कत हो जाती है, कभी-कभी थोड़ी ज़्यादा भी अगर आपके घर के आसपास रास्ता थोड़ा ख़राब है। सो बस मैंने ये कैप्चर किया, सोचा आप लोगों के संग शेयर करूँगी क्योंकि मुझे तो देखने में बहुत अच्छा लग रहा था। सो इसके बाद ज़्यादा कुछ मैंने शूट नहीं किया। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा ये छोटा सा व्लॉग था जो Naagpanchmi स्पेशल पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो do like share my video, subscribe to my channel Rachna paradise. और यहाँ पे मैं एंजॉय कर रही हूँ मेरा फेवरेट बनाना चिप्स विद सूजी का हलवा। काफ़ी वियर्ड कॉम्बिनेशन है, आप भी सोचेंगे, बट हाँ मुझे पसंद आया, मैंने भी फर्स्ट टाइम ट्राई किया। सो बस इसी के साथ इस वीडियो को मैं एंड करती हूँ। मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना अपनों का ख्याल रखिए। Take care, bye bye and हाँ thanks for watching, bye bye and हाँ don't forget to subscribe my channel, bye bye.